स्वागत है दोस्तों आपका Exam Guru यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे Cacodemonomania word का क्या मतलब होता है। इसका अर्थ होता है जो भूत होते हैं, कई लोगों को क्या होता है, भूतों का बहुत शौक होता है, ठीक है, ऑब्सेशन होता है, उनके अंदर एक सनक होती है। आपने देखा होगा कई लोग जो है बुरी आत्माओं को मानते हैं, उनको अपने वश में करना चाहते हैं, कुछ इस तरह की हरकतें करते हैं। तो ऐसे जो लोग होते हैं उनके लिए इस वर्ड का प्रयोग किया जाता है। इस वर्ड को हम वैसे भी समझ सकते हैं। यहाँ पर जो ये कक्को वर्ड है इसका मतलब तो होता है कोई बुरी चीज़ होना, ईवल चीज़ होना, और यहाँ पर डीमन का मतलब ही होता है क्या, शैतान, ठीक है, इसका मतलब भूत या शैतान होता है। और मैनिक जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है ऑब्सेशन, सनक, किसी चीज़ की सनक होना, ठीक है। तो जिस भी व्यक्ति को भूतों के प्रति एक सनक होती है, उनके बारे में जानने की, उनको कंट्रोल करने की एक सनक होती है, उसके लिए इस वर्ड का प्रयोग किया जाता है। सेंटेंस इस वर्ड को देखते हैं। The local legend spoke of cacodemonomaniac who was obsessed with a summoning evil spirit to do his bidding. जो लोकल कथाएं हैं, लीजेंड है, उनके अनुसार क्या है कि एक Cacodemonomaniac है के बारे में बताया जाता है जो बुरी आत्माओं को अपने बातें मनवाने या उनको अपने काबू में करने के लिए जाना जाता था, ठीक है। तो जो व्यक्ति बुरी आत्माओं को काबू में करना चाहता है, उनके प्रति एक सनक होती है, तो उस व्यक्ति के लिए इस वर्ड का प्रयोग होता है। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, इसी वीडियो जरूर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.